नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि पीएफएमएस पोर्टल में किस तरीके से कैश बुक देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले आप अपना जो ऑपरेटर का आईडी है उसके थ्रू आप लॉगिन कर लीजिए। आईडी और पासवर्ड है तो लॉगिन करने के बाद इस तरीके से हम आईडी और पासवर्ड डाल लेते हैं। उसके बाद लॉगिन पे यहाँ पे क्या करते हैं, क्लिक करते हैं। तो लॉगिन पे जैसे ही क्लिक करते हैं इस तरीके से हमारे सामने इंटरफेस आता है और यहाँ पे हम रिपोर्ट सेक्शन दिख रहा है, वहाँ पे हम क्या करते हैं, क्लिक करते हैं। रिपोर्ट देखने के लिए फायरफॉक्स ब्राउज़र जो है बेहतर होता है, इसलिए हमने फायरफॉक्स ब्राउज़र का ही यहाँ पे उपयोग किया है ताकि रिपोर्ट बेहतर तरीके से दिख पाए। यहाँ पे आप अलग-अलग ऑप्शन देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे हमें जाना है मॉनिटरिंग, मॉनिटरिंग उसके बाद मॉनिटरिंग पे जाते हैं तो हमें कोड दिख रहा है M zero four, M zero four agency cash book. यहाँ पे हम क्या करते हैं, क्लिक करते हैं। तो इस तरीके से हमारे सामने इंटरफेस आता है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं M zero four agency cash book, scheme name, तो यहाँ पे हम C T nine C T samagra shiksha seven nine seven nine select कर लेते हैं। ट्रांजैक्शन टाइप्स ऑल रहने देते हैं, बाकी फ्रॉम डेट ऑटोमेटिक ले चुका है उसको वही रहने देते हैं और स्टेटस भी ऑल रहने देते हैं। उसके बाद नीचे देख पा रहे हैं आप व्यू रिपोर्ट, यहाँ पे नीचे पे आप देख पा रहे हैं व्यू रिपोर्ट, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। फाइनेंशियल ईयर वाइज एक अप्रैल जो भी है और उसके बाद इकतीस मार्च तक का जो भी हमारा हमने ट्रांजैक्शन किया है उससे संबंधित कंप्लीट जानकारी हमको यहाँ से मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन दिख पा रहे हैं हमें, बहुत सारे ऑप्शन हैं जिसमें से मुख्य ट्रांजैक्शन टाइप है सैंक्शन और date, status, cheque number, agency name, project name, component name और अमाउंट, कितने अमाउंट का ट्रांजैक्शन हुआ है उस वित्तीय वर्ष में, फाइनेंशियल ईयर में, यहाँ पे आप कंप्लीट देख पाएंगे। नीचे स्क्रॉल करने से इस तरीके से हमारे सामने जो कंप्लीट जानकारी है वह शो हो जाती है। इसे डाउनलोड करने के लिए आप देख पा रहे हैं यहाँ पे नेक्स्ट के बटन में एक ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे क्लिक करते हैं तो word, Excel, power point, PDF अलग-अलग तरीके से ऑप्शन है। तो यहाँ पे हम पीडीएफ के रूप में डाउनलोड करना चाहते हैं तो पीडीएफ पे क्लिक कर देते हैं। तो इस तरीके से जैसे ही क्लिक करते हैं तो पीडीएफ फॉर्म में जो हमारा जिस संबंधित वित्तीय वर्ष का है वह पीडीएफ डाउनलोड हो जाता है। डाउनलोड होने के बाद उसे हम हार्ड कॉपी के रूप में आसानी से अपने पास रख सकते हैं और अपने विद्यालय का संबंधित संस्थान का कैशबुक इसके माध्यम से हमें मेंटेन करने में बहुत ही आसानी होगा। इस तरीके से आप देख पा रहे हैं पीडीएफ डाउनलोड हो गया है और इसे आप सेव करके रख लेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो Like, share और subscribe करिए और साथ ही साथ एजुकेशनल वीडियो के लिए और शिक्षा विभाग से जुड़े वीडियो के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद, जय भारत।